हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Agri Mantra में, changing the way of thinking. आज का अपना टॉपिक है Dryland agriculture. यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि एग्रीकल्चर ये बैकबोन है इंडियन इकोनॉमी का, और जिन एरियाज़ में Dryland agriculture होता है वहाँ फार्मर्स को काफ़ी तकलीफ जाती है इनकम जनरेशन करने में। तो Dryland agriculture के प्रॉब्लम्स और उनकी मैनेजमेंट आज हम थोड़े शॉर्ट में देखेंगे। देखिए, आपको बता दूं कि 1 acre of irrigated land equal to 3 acres of dry land, यानी एक एकड़ जहाँ इरिगेशन फैसिलिटीज़ अवेलेबल है वह इक्वल है 3 एकर्स ऑफ ड्राई लैंड के। बाद में देखते हैं dry land agriculture. Growing of crops entirely under rainfed condition is called as dry land agriculture. देखिए, यहाँ पे वर्ड है एंटायरली अंडर रेनफेड कंडीशन, यानी यहाँ पे कोई भी इरिगेशन का सोर्स अवेलेबल नहीं होता है, इसलिए यहाँ पे रेनफेड कंडीशंस में फार्मिंग की जाती है। बाद में depending upon the amount of rainfall received, dryland agriculture can be grouped under 3 categories, यानी बारिश के मात्रा के आधार पर 3 भागों में विभाजन किया जा सकता है। जैसे, जैसे कि देखिए, ड्राई फार्मिंग, बाद में Dryland farming, बाद में rainfed farming. देखिए, पहला देखते हैं dry farming. Cultivation of crops in areas where annual rainfall is less than 750 mm is called as dry farming. जहाँ 750 mm से कम रेनफॉल होता है वहाँ पे ड्राई फार्मिंग की जाती है। यह एरिया जनरली एरिड एरियाज होते हैं, जैसे कि राजस्थान का कुछ पार्ट डेजर्ट वाला, बाद में गुजरात का कुछ पार्ट, यहाँ पे ड्राई फार्मिंग की जाती है। और पानी कम होने के कारण यहाँ पे मॉइस्चर कंजर्वेशन प्रैक्टिसेज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। बाद में है dry land farming. Cultivation of crops in areas where annual rainfall is more than 750 mm but less than 1150 mm is called as dry land farming. ये जनरली सेमी एरिड एरियाज में की जाती है। देखिए, यहाँ पे आप कंफ्यूजन में हो सकते हैं कि Dryland agriculture और Dryland farming में क्या डिफरेंस है। देखिए, ये जो फार्मिंग टर्म है इसका मीनिंग होता है कि कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स, यानी फार्मिंग ये टर्म सिर्फ फसल का उत्पादन करना यहाँ तक सीमित है, और एग्रीकल्चर एक ब्रॉड टर्म है जिसमें, जिसका एक पार्ट है फार्मिंग, और इसमें अलाइड एक्टिविटीज़ भी इंक्लूड होती है, जैसे कि piggery, fishery, poultry, apiculture, sericulture इत्यादि। सबको मिलाकर एग्रीकल्चर ये टर्म बनता है। यहाँ तक आपको समझ में आ रहा होगा। बाद में है rainfed farming. Cultivation of crops in areas where rainfall is more than 1150 mm is called as rainfed farming. They are humid regions and drainage is important in these regions. ये, ये जो है ये ह्यूमिड रीजन्स में कंसिडर की जाती है। बाद में यहाँ पे ये जो वैल्यू है ये ध्यान में रखिए, 1150 mm से ज़्यादा रेनफॉल होना चाहिए।
और देखते हैं classification of climatic regions based on rainfall. देखिए, अगर 500 mm से कम रेनफॉल होता है तो वहाँ पे एरिड रीजन कहा जाता है। बाद में 500 से 750 mm अगर रेनफॉल रहा तो वहाँ पे सेमी एरिड रीजन कहा जाता है। बाद में 750 mm से 1000 mm अगर रेनफॉल रहा तो उसे सब ह्यूमिड रीजन कहा जाता है। बाद में 1000 mm से अगर ज़्यादा रेनफॉल हो रहा होगा तो वहाँ पे ह्यूमिड रीजन कहा जाता है। ये क्लासिफिकेशन ध्यान में रखिए। बाद में नेक्स्ट है ड्रॉट। ड्रॉट की डेफिनेशन यहाँ दी गई है। It is a situation in an area in a year where annual rainfall is less than 75% of the normal. इसका मतलब अगर रेनफॉल फॉर एग्जांपल 1000 mm में कोई एरिया में जनरली हर साल गिरता है, पर इस साल वही रेनफॉल 750 mm से कम गिर रहा है, यानी 75% से कम हो रहा है, तो वहाँ पे ड्रॉट आया है ऐसा आप कंसिडर कर सकते हैं। 75% से कम होना चाहिए रेनफॉल, फिर फिर वही ड्रॉट होगा। बाद में देखिए dry spell, rainless period more than ten days in light soil and fifteen days in deep soil. Deep soil में 15 डेज इसलिए क्योंकि वहाँ पे वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है और ड्राई होने के लिए समय ज़्यादा लगता है। बाद में है drought, prolong dry spell resulting in wilting और ड्राइंग। ड्राई स्पेल ज़्यादा देर टिका रहा तो उसे ड्रॉट कहते हैं। बाद में फेमाइन, ये अगर ड्रॉट सबसे बहुत ज़्यादा तीव्र ड्रॉट आता है तो उसे फेमाइन कहा जाता है। बाद में टाइप्स ऑफ ड्रॉट, ड्रॉट के कुछ प्रकार देखिए। Meteorological drought, the annual rainfall is less than the normal over an area for prolong period. बहुत टाइम के लिए रेनफॉल जो है वो नॉर्मल से कम हो रहा है तो वहाँ पे मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट कहते हैं। बाद में है agriculture drought, due to extended dry period leads in insufficient moisture in root zone of soil causing adverse effect on crops. देखिए जो ड्रॉट के टाइप्स है ये इनके नाम पर ही है। देखिए एग्रीकल्चर ड्रॉट यानी एग्रीकल्चर से रिलेटेड ड्रॉट, एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो ड्रॉट होगा वो क्रॉप्स का क्रॉप्स का ही ड्रॉट होगा। तो जो जो ड्रॉट क्रॉप्स को अफेक्ट करता है वो एग्रीकल्चर ड्रॉट में आता है। बाद में देखिए हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट, हाइड्रो यानी वाटर, तो ये वाटर से रिलेटेड ड्रॉट होगा। देखते हैं, it is due to the prolonged meteorological drought और dry spell leading to depletion of ground water and drying up of water sources. देखिए जो ज़मीन में का पानी होता है, बोरवेल्स, वो ड्राई हो जाते हैं। बाद में जो वाटर सोर्सेज होते हैं जैसे कि रिवर्स, लेक, वो ड्राई हो जाते हैं।
उसे हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट कहते हैं। बाद में एटमॉस्फेरिक ड्रॉट, एटमॉस्फेयर यानी एयर, एयर से रिलेटेड है। It is a due to the low air humidity frequently affected by dry wind. Next देखते हैं watershed management. Watershed is an any natural unit of land whose runoff collects and flows out of an area through a single common outlet into a river or any other national body. देखिए, ऐसा एरिया जहाँ का पानी बहकर एक सिंगल कॉमन आउटलेट में होकर नदी या तालाब में मिला मिल जाता है, उसे वाटरशेड कहते हैं। इसमें बहुत रहता है कि कमांड, ग्रॉस कमांड एरिया वगैरह, जीसीए वगैरह इसमें होता है। देखिए, ये एरिया में से पूरा पानी एक कॉमन आउटलेट से नदी में अगर चला जा रहा होगा तो उसे वाटरशेड मैनेजमेंट कहते हैं। Water harvesting, it is a collection and storage of water on surface of soil for further use in future और इन नीड। देखिए, पानी का संचयन कर कर उसे भविष्य में उपयोग करना, इसे वाटर हार्वेस्टिंग कहते हैं। जहाँ पे ड्राई एरियाज होता है वहाँ पे वाटर हार्वेस्टिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जब समर सीज़न आता है वहाँ पे पानी की बहुत ही कमतरता होती है। तो अगर रेनी सीज़न में हमने पानी अगर स्टोर करके रखा तो वो वो पानी समर सीज़न में यूज़ हो सकता है, उसे वाटर हार्वेस्टिंग कहते हैं। इसके बहुत से टाइप्स होते हैं। बाद में it is generally used in arid and semi arid areas. यहाँ पे जहाँ पे ड्रॉट होता है ज़्यादा से ज़्यादा, जहाँ पे डेजर्ट होता है, वहाँ पे इसका उपयोग जनरली किया जाता है। बाद में water harvesting term first time used by Meyers. Meyers इस साइंटिस्ट ने ये टर्म सबसे पहले यूज़ किया था। Soil moisture is the most limiting factor for dryland agriculture. The loss of moisture takes place through evaporation from soil and transpiration from plants. Soil से इवेपोरेशन होता है और प्लांट से ट्रांसपिरेशन होता है, जहाँ से मॉइस्चर लॉस होता है, जहाँ से वाटर लॉस होता है। बाद में the trans evapotranspiration losses can be reduced by, ये जो लॉसेस है वाटर के, इसे कम करना ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है Dryland agriculture में। तो इसे कम करने के अलग अलग मेथड्स यहाँ पे दिए गए हैं, जैसे कि देखते हैं mulches. It is a material applied on soil surface to check the evaporation losses. इसे बेसिकली आप बोल सकते हैं कवरिंग, सॉइल कवरिंग। सॉइल को ये कवर करता है, जिसके कारण इवेपोरेशन का रेट बहुत लो हो जाता है और मॉइस्चर सॉइल में कंजर्व रहता है। ये Dryland agriculture में बहुत काम आ सकता है मल्चेस। तो अलग-अलग प्रकार के मल्चेस होते हैं।
देखिए सॉइल मल्च और डस्ट मल्च, जहाँ पे सॉइल और डस्ट ये कवरिंग कर कर यूज़ किए जाते हैं, कवरिंग मटेरियल कर कर यूज़ किए जाते हैं, वहाँ पे सॉइल मल्च और डस्ट मल्च कहते हैं। बाद में स्टबल मल्च, स्ट्रॉ मल्च, ये जो रेसिड्यूज होते हैं हार्वेस्टिंग के बाद के, उसे अगर यूज़ किया गया है सॉइल मॉइस्चर कंजर्वेशन में तो उसे स्टबल मल्च और स्ट्रॉ मल्च कहते हैं। बाद में प्लास्टिक मल्च, जहाँ पे हम पीवीसी, पॉलीविनिल क्लोराइड ये जो यूज़ करते हैं, वहाँ पे जो हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स है उसमें पीवीसी से कवर कर देते हैं सॉइल, यानी मॉइस्चर कंजर्वेशन होता है, तो वहाँ पे प्लास्टिक मल्च करते हैं। बाद में ये वर्टिकल मल्चिंग, ये जनरली कॉफ़ी गार्डन्स में की जाती है। ये ब्लैक कॉटन सॉइल में जो है वो इन्फिल्ट्रेशन रेट कम होता है, तो उसके कारण वहाँ पे ट्रेंचेस बनाए जाते हैं। ट्रेंचेस यानी गड्ढे बनाए जाते हैं जहाँ पे पानी स्टॉप हो सके, वहाँ पे इन्फिल्ट्रेशन रेट इंक्रीज हो सके, तो इसके कारण जो है मॉइस्चर स्टोरेज ज़्यादा हो सकता है अपने वाटर जो है सॉइल वाटर में, वहाँ पे मॉइस्चर स्टोरेज ज़्यादा हो सकता है, तो उसे कहते हैं वर्टिकल मल्चिंग। ये जनरली कॉफ़ी गार्डन में की जाती है। नेक्स्ट है anti transpirant. Nearly 99% of water absorbed by plants is lost through evapotranspiration और उसे कहते हैं अपन ट्रांसपिरेशन। इवेपोट्रांसपिरेशन और ट्रांसपिरेशन अलग है, यहाँ पे ट्रांसपिरेशन कहा गया है। Anti transpirant is any material to the transpiring plant surface for reducing water losses from the plant. Antitranspirant reduces photosynthesis. जो एंटी ट्रांसपिरेंट होते हैं फोटोसिंथेसिस रिड्यूस करते हैं, क्योंकि उसके एप्लीकेशन के बाद स्टोमेटल एक्टिविटी कम हो जाती है। स्टोमेटल एक्टिविटी कम होने के कारण सी ओ टू का एब्जॉर्प्शन कम होता है, तो उसके कारण फोटोसिंथेसिस पर इफेक्ट होता है। बाद में इसका प्रैक्टिकल जो यूज़ है वो नर्सरीज और हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स में ज़्यादा करके यूज़ होते हैं। बाद में antitranspirant are mainly of four types: stomatal closing, film forming, reflecting और ग्रोथ रिटार्डेंट्स। ठीक है, स्टोमेटा क्लोजिंग यानी स्टोमेटा क्लोज होने से जो वाटर लॉस है प्लांट्स में का वो कम हो जाता है, जैसे कि पीएम है, atrazine, abscisic acid, CO two, ये यूज़ होते हैं stomata closing type antitranspirant. बाद में फिल्म फॉर्मिंग, यहाँ पे मोबिलीफ, हेक्साडिकेनॉल, सिलिकॉन, ऑयल्स, वैक्सेस ये यूज़ होते हैं एंटी ट्रांसपेरेंट करके। ये जो ये एक लीव्स पर एक फिल्म फॉर्म हो जाती है जिसके कारण वाटर लॉस और ट्रांसपिरेशन के रेट कम हो जाता है। बाद में रिफ्लेक्टिंग टाइम, जैसे कि केओलिन, केओलिन फाइव परसेंट यूज़ होता है, इसके कारण जो है सनलाइट रिफ्लेक्ट होती है और टेम्परेचर मेंटेन रहता है लीव्स का। बाद में ग्रोथ रिटार्डेंट्स, इसका एग्जांपल है साइकोसिल।
आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इम्पोर्टेंट लगा होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। Agri Mantra के साथ F F B, WhatsApp, Instagram, Telegram पर जुड़े रहें और लेटेस्ट एग्रीकल्चर अपडेट पाए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।